नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका study for civil services में। वीडियो को पूरा देखिए, कोई भी आपका फीडबैक है, कोई सजेशन है, तुरंत वीडियो में कमेंट करके जरूर बताइए। अच्छा लगे तो वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिएगा। Study for civil services का कोई भी पेड ग्रुप अगर आपको ज्वाइन करना है तो सिर्फ eight five six four double eight zero five three zero nine six nine six zero six zero eight nine seven five two three eight six four four five five यही नंबर है हमारे सिर्फ, जहां पे कॉल या व्हाट्सएप कर सकते हैं। इंस्टाग्राम पे हमारा पेज जरूर फॉलो कर लीजिएगा, study for civil dot services है। ट्विटर पे हमको जरूर फॉलो कर लीजिएगा, at the rate study for civils है।
हेलो दोस्तों, आप सारे व्यूवर्स का बहुत बहुत स्वागत है एक बार फिर से UP triple S C junior assistant यानी कि कनिष्ठ सहायक की जो अपेक्षित वैकेंसीज हैं, जो प्रत्याशित हैं जल्द, उनकी तैयारी के लिए हमारा नया पेड ग्रुप शुरू हुआ है 26 नवंबर 2022 से। इसमें टाइपिंग यानी टंकण परीक्षा को छोड़ करके लिखित परीक्षा में जो भी पूछा जाएगा उसकी तैयारी हम यहाँ पर करवाने वाले हैं। अपने पेड ग्रुप में, पेड ग्रुप में यहाँ पर हिंदी परिज्ञान, लेखन योग्यता, सामान्य जानकारी कंटेंट दिया जाएगा, सामान्य बुद्धि परीक्षण की आपको प्रैक्टिस करवाई जाएगी टेस्ट सीरीज के फॉर्म में और हमारी पेड क्विज के फॉर्म में। तो इस तरीके से लिखित परीक्षा की तैयारी के लिए आप हमारा पेड ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। वस्तुनिष्ठ परीक्षा का ऑफिशियल syllabus आ चुका है। अभी पीईटी का कट ऑफ नहीं बताया है कि कितने कट ऑफ वाले इस जो है junior assistant की प्रत्याशित वैकेंसी में फॉर्म भर सकते हैं, वो अभी आगे बताया जाएगा। आशा है कि जल्द हमको नोटिफिकेशन देखने को मिलेगा कि कितने जो है अंक वाले पीटी में कितने न्यूनतम अंक प्राप्त करने वाले इस परीक्षा में फॉर्म भर सकेंगे। जिन लोगों ने पेड ग्रुप को ज्वाइन कर लिया है, आप strategy वीडियो जो कि यही वीडियो जो कि चल रहा है, जिसको हम लोग वीडियो नंबर वन बोलते हैं, इसको आप पूरा देखिएगा। इसमें प्रीवियस ईयर पेपर के एनालिसिस करेंगे। प्रीवियस ईयर पेपर रेलिवेंट है क्योंकि syllabus चेंज नहीं किया गया है, same to same cut copy paste किया गया है syllabus को, जो कि दो हज़ार उन्नीस बीस वाली वैकेंसी में आया था। ठीक है, तब पीटी से पेपर नहीं होता था, लेकिन फिर भी हम उसका रिलीवेंस है क्योंकि लेवल भी वही रहेगा। जब पेपर का syllabus कॉपी किया गया है, कट कॉपी पेस्ट किया गया है, तो pattern और लेवल भी वैसा ही रहने की उम्मीद है। ठीक है, तो यहाँ से हमारा काम थोड़ा सा आसान हो जाता है। यहाँ पर चीज़ें प्रेडिक्टेबल तो नहीं कर सकते हैं, लेकिन हाँ एक समझ आपकी बन जाएगी कि किस हद तक जो है सवाल पूछे जा सकते हैं लिखित परीक्षा में और कैसे सवाल पूछे जाएंगे। सेकंड काम आपको ये करना है कि वीडियो नंबर टू जो आएगा पेड ग्रुप में मटेरियल कैसे देखें, ये वाला वीडियो पूरा देखना है। इसका एक्सेस केवल पेड ग्रुप मेंबर्स को मिलेगा जिन लोगों ने पेड ग्रुप हमारा ज्वाइन किया होगा। स्टेप बाय स्टेप मैसेज में पीडीएफ का लिंक एक बार समझाया जाएगा आपको वीडियो नंबर सेकंड में ही, उसको आपको ध्यान से देखना है। अभी syllabus क्या है, लास्ट ईयर कैसे आया था, क्या कट ऑफ गया था, क्या किन किन सेक्शंस पर ज़्यादा ध्यान देने की आपको ज़रूरत होती है, किस लेवल के सवाल पूछे जाते हैं, अभी सब कुछ यहाँ पे डिस्कस करेंगे। कुल मिलाकर ये बात समझिए कि अभी जब तक नहीं कट ऑफ अनाउंस हो रहा है पीटी का कि कितने कट ऑफ वाले इस वैकेंसी के लिए पात्र होंगे, तब तक तैयारी जरूर जारी रखिएगा, भले ये आप पेड ग्रुप ज्वाइन करें या फिर ना ज्वाइन करें। syllabus आ गया है, इसका आशय ये है कि आपको तैयारी एकदम शुरू कर देनी चाहिए। आप प्रीवियस ईयर पेपर के हिसाब से ही आपको तैयारी करनी है, उसी लेवल का पेपर आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं। सवाल निश्चित तौर पर बदल जाएंगे, हो सकता है ट्रेंड भी में भी बदलाव देखने को मिले, सवाल पूछे जाने का तरीका बदल जाए, लेकिन कंटेंट मतलब जो आपका जो आपके विषय हैं वो आपको वही तैयार कर रहे हैं जिनके बारे में अब आपको जान चुके हैं। ये syllabus जो है ऑफिशियली अनाउंस हो चुका है।
इसमें कह रहे हैं प्रथम चरण में लिखित परीक्षा होगी, इसमें 130 प्रश्न होंगे और पैंसठ अंक की परीक्षा होगी। Study for civil services के पेड ग्रुप में इस पैंसठ अंक की तैयारी के लिए हमारा पेड ग्रुप खुला है और जिसमें से पचास अंक वाले का मटेरियल दिया जाएगा, पंद्रह में खाली प्रैक्टिस कराई जाएगी जो कि सामान्य बुद्धि परीक्षण है, ठीक है। जो लोग पेड ग्रुप को ज्वाइन करेंगे वो एक बात समझिए कि हम किन चीज़ों पर फोकस करने वाले हैं। सामान्य हिंदी में और सामान्य जानकारी में आपको लिमिटेड नंबर ऑफ पेजेस में रिलेवेंट कंटेंट दिया जाएगा। पेपर का लेवल बढ़ता जा रहा है हर पेपर में, ठीक है। अब वही पुराने सवाल नहीं पूछे जा रहे हैं, नए नए फैक्ट पूछे जा रहे हैं अलग अलग विषयों में, चाहे मॉडर्न हिस्ट्री हो, चाहे पॉलिटी हो, चाहे इकोनॉमी हो, चाहे एनवायरनमेंट हो, नई नई डेफिनेशंस, नई नई चीज़ें पूछी जा रही हैं। तो सभी इन सब चीज़ों को समाहित करते हुए, स्टडी करते हुए हमने लेटेस्ट रेलिवेंट कंटेंट डेवलप किया है जो कि आपको दिया गया है सामान्य जानकारी का और आपका सामान्य हिंदी का। सामान्य हिंदी में भी बहुत मोटी मोटी किताबें इसमें पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। इसमें क्विज पर हालांकि आपको बहुत ध्यान देने की ज़रूरत होगी। यहाँ पर जो pattern होता है junior assistant का, उसमें हिंदी जो है थोड़ी टफ लोग मानते हैं, ऐसा लोग कहते हैं कि हिंदी उसकी टफ होती है। हिंदी टफ नहीं होती, हिंदी ट्रिकी पूछी जाती है कि मतलब उसी दिए गए टॉपिक्स में से थोड़ा सा ट्रिकी टाइप का सवाल बनाने की कोशिश करते हैं junior assistant के पेपर में, ठीक है। कि आपको प्रैक्टिस होनी चाहिए, आपको कई सारे तथ्यों की जानकारी होनी चाहिए, कई सारे तथ्यों को आपको एक साथ समाहित करके उसमें आपको ज्ञान होना चाहिए कि किस तरीके से सवाल को हल करेंगे। अभी मैं जो बोल रहा हूँ उसको एग्जाम्पल के फॉर्म में अभी वीडियो के आगे के हिस्से में दिखाएंगे भी आपको। हिंदी के अलावा जीएस में आपको सारे जो टॉपिक्स होते हैं, history, geography, polity, economy, environment, current affair, जिस जिस सेक्शन से जो सवाल आते हैं उसका हम एनालिसिस भी यहाँ पर लिख के लाए हैं पूरा, अभी आपको सब दिखा रहे हैं। तो इन इन जो टॉपिक्स के लिए कितने नंबर ऑफ पेजेस में हमने जो है कंटेंट दिया है जो कि काफ़ी रिलेवेंट होगा आपके लिए। लिमिटेड नंबर ऑफ पेजेस में हमने सारे पोर्शंस को कवर करने की कोशिश की है, जिससे आप जो है सारे के सारे टॉपिक्स को कवर कर सकें। मिसलेनियस हो, चाहे पॉलिटी हो, चाहे भूगोल हो, चाहे इतिहास हो, चाहे करंट अफेयर हो, चाहे यूपी स्पेशल हो, आप इतना कवर कर लें कि मैक्सिमम जो है सामान्य अध्ययन में क्वेश्चन सही कर सकें और हिंदी में आप जो है अच्छे खासे अंक स्कोर कर सकें। और रीजनिंग की हम प्रैक्टिस करवाएंगे यहाँ पर, क्योंकि इसमें प्रैक्टिस बेस्ड सवाल आते हैं, जैसे कोडिंग डिकोडिंग वगैरह हो गया, सीरीज हो गया, कथन निष्कर्ष हो गया, वेन डायग्राम भिन्न बेमेल वाले। अब देखिए इसमें जो है कोई कंटेंट नहीं दिया जा सकता है, इसमें कोई कंटेंट नहीं दिया जा सकता है। हो सकता है कि आपको कुछ एग्जाम्पल जो है टाइप करके दे दी जाए, लेकिन वो भी काम के नहीं होंगे जब तक आप कोडिंग डिकोडिंग के कई सारे प्रश्न खुद नहीं करेंगे, सीरीज के प्रश्न जब तक आप खुद नहीं सॉल्व करेंगे, कथन निष्कर्ष जब तक आप पुराने सालों के नहीं सॉल्व करेंगे, तब तक इसमें आपकी समझ नहीं बनेगी। रीजनिंग में यहाँ पर प्रैक्टिस बेहद ज़रूरी है, खासकर junior assistant वाले में, क्योंकि इसमें जो है रटने वाले सवाल आते ही नहीं है। तो रीजनिंग के लिए मेनली आपको प्रैक्टिस करनी है। सामान्य अध्ययन जो कि 40 सवाल इस पर पूछे जाएंगे, इसके लिए बहुत लिमिटेड नंबर ऑफ पेजेस में रिलेवेंट कंटेंट आपको दे, हम देंगे, क्योंकि सामान्य अध्ययन में कई लोगों की समस्या होती है क्योंकि इसमें बहुत सारे टॉपिक्स हैं और आना केवल 40 अंकों का है, लेकिन आपको पढ़ना बहुत ज़्यादा पड़ता है और कई बार आप पढ़ के खूब जाते हैं लेकिन उससे आता नहीं है। Study for civil services के कंटेंट के साथ ऐसा नहीं है। हमने पास्ट में जितने भी ग्रुप चलाए यूपी ट्रिपल एस सी के संबंध में, चाहे वो पीटीए ग्रुप्स रहे हो, चाहे लेखपाल के ग्रुप्स रहे हो, अगर हमने कंटेंट दिया है तो हमारे कंटेंट से आप maximum number of questions attempt करने लायक खुद को महसूस करते हैं एग्जाम में। यही हिंदी के साथ भी है। हिंदी में जो junior assistant का पेपर है उसमें जो आप क्या पढ़ते हैं, क्या थ्योरी वाला पोर्शन पढ़ते हैं, उसकी भूमिका गौण रहती है। कितने आप प्रश्न हल करते हैं हिंदी के, कितने एमसीक्यू सॉल्व करते हैं, वस्तुनिष्ठ तरीके के प्रश्न कितने सॉल्व करते हैं, ये बड़ा महत्वपूर्ण हो जाता है, क्योंकि इसमें सब्जेक्ट मिक्स करके सवाल देते हैं, ठीक है, मैचिंग टाइप सवाल देते हैं, इवन स्टेटमेंट वाइज सवाल भी देते हैं, और कई सारे ऐसे सवाल होते हैं जिनके ऑप्शन बहुत आपको क्लोज लगते हैं। तो इस तरीके का जब पेपर होता है तो उसमें थ्योरी पोर्शन की मतलब कह सकते हैं महत्ता कम हो जाती है और प्रैक्टिस की महत्ता बढ़ जाती है। तो इसमें प्रैक्टिस हम भरपूर कराएंगे आप अपने क्विज ग्रुप में, ठीक है। क्विज ग्रुप आपने ज्वाइन किया होगा, हमारा अगर आपने फुल पेड ग्रुप लिया है तो, तो junior assistant का क्विज ग्रुप में आपको जोड़ा गया होगा। इसमें हम हिंदी के तमाम आपको प्रश्न कराएंगे और आप इतने सक्षम महसूस करेंगे, वहाँ पर अगर गलत भी करते हैं क्विज ग्रुप में तो आगे ना गलत होगा आपका क्वेश्चन, ये हम जो है इंश्योर करेंगे। और लगातार क्वेश्चन कर, करते करते आप ये देखेंगे जब आप एक्चुअल पेपर दे रहे होंगे कि ये क्विज से मिलता जुलता ही सवाल यहाँ पे पूछा जा रहा है। ऑल एंड ऑल बात यह है कि अभी आपके पास काफ़ी समय बच रहा है, तो यहाँ पर हम भरपूर प्रैक्टिस आपकी करवाएंगे और थ्योरी पोर्शन हमने दे ही दिया आपको अपडेट करके। आपकी हिंदी की क्विज़ होगी, जीएस की क्विज़ होगी और इसमें आपको पूरी तरीके से तैयार किया जाएगा। रीजनिंग के लिए भी हम रेलिवेंट क्वेश्चन यहाँ पे कराएंगे, जिस जिस टॉपिक से सवाल आते हैं रीजनिंग में, जो आपको टॉपिक मजबूत करना जरूरी है उसके संबंधित सवाल आपको क्विज ग्रुप में और टेस्ट सीरीज फॉर्म में कराए जाएंगे, ठीक। तो ये यहाँ पे उद्देश्य है। अब परीक्षा का जो pattern अनाउंस किया गया उसको समझ लेते हैं। वस्तुनिष्ठ प्रकार की लिखित परीक्षा 130 प्रश्न पैंसठ अंक ये हो गए, ठीक है। पैंसठ अंक के बाद यहाँ पर यह है कि उपर्युक्त परीक्षा में निगेटिव मार्किंग का प्रावधान है, वन फोर्थ निगेटिव मार्किंग है इस पेपर में, ये नोट करिएगा आप, ठीक है। पाठ्यक्रम का विवरण अभी देखेंगे, लेकिन और ये समझिए कि द्वितीय चरण में क्या है। द्वितीय चरण में यहाँ पर टंकण परीक्षा कंप्यूटर या लैपटॉप पर होगी, जो कि अर्हकारी प्रकृति की होगी। इसके अलावा ये भी यहाँ पर शैक्षिक अर्हता के अनुसार प्रत्येक अभ्यर्थी को निम्नलिखित रीति से कुछ अंक भी दिए जाने हैं। जैसे इंटरमीडिएट में साठ प्रतिशत और इससे ऊपर हैं आपके तो आपको बीस अंक मिल रहे हैं, पैंतालीस प्रतिशत या उससे ऊपर किंतु साठ प्रतिशत से कम है तो आपको पंद्रह मिलेंगे, तैंतीस प्रतिशत या उससे ऊपर किंतु पैंतालीस प्रतिशत से कम है तो दस मिलेंगे। तो इसमें तो मैं उम्मीद करता हूँ कि जिनके फर्स्ट डिवीज़न है उनको यहाँ पे लाभ मिलेगा, आपको बीस अंक जो है मिल जाएंगे। जैसे स्नातक में जिनके फर्स्ट डिवीज़न है साठ प्रतिशत या उससे ऊपर तो आपको दस अंक मिलेंगे, पैंतालीस प्रतिशत से ऊपर लेकिन साठ प्रतिशत से कम है तो आठ मिलेंगे, तैंतीस प्रतिशत से ऊपर लेकिन पैंतालीस से कम है तो आपको पाँच अंक मिलेंगे। तो यहाँ पर यह भी है कि शैक्षिक अर्हता के भी अंक यहाँ पर जोड़े जा रहे हैं, ये चीज़ नोट करना है। और जो प्लेयर हैं, खिलाड़ी हैं, उनको अधिकतम पाँच अंकों के अध्ययन अध्ययन निम्नलिखित रीति से अंक दिया जाएगा। यदि खिलाड़ी अंतर्राष्ट्रीय स्तर का है, जो कि ऑब्वियसली नहीं पॉसिबल है, अंतर्राष्ट्रीय स्तर के खिलाड़ी ये फॉर्म क्यों भरेंगे, तो अगर आप राष्ट्रीय स्तर के खिलाड़ी हैं तो चार अंक, राजकीय स्तर के खिलाड़ी हैं तो तीन अंक, और अभ्यर्थी विश्वविद्यालय, कॉलेज या स्कूल स्तर का खिलाड़ी है तो उसको दो अंक मिलेंगे, ठीक है। अब कनिष्ठ सहायक के पद पर चयन पद पर चयन उत्तर प्रदेश के वित्त विभाग नियमावली एवं विधि प्रकोष्ठ उत्तर प्रदेश विभाग लिपिकीय संवर्ग सेवा नियमावली 2014 में विहित भाग पाँच भर्ती की प्रक्रिया के अंतर्गत नियम सत्रह के अनुसार जो भी उपबंध होंगे उसके अनुसार किया जाएगा, ठीक है। इसमें ओवरऑल बात की गई है कि इसमें वस्तुनिष्ठ प्रकार की परीक्षा के पैंसठ पैंसठ अंक होंगे, शैक्षिक अर्हता के आधार पर अधिकतम अंक तीस होंगे और खिलाड़ी को अधिकतम पाँच अंक मिलेंगे, तो यहाँ पर कुल मिलाकर पैंतीस हो गए, ठीक है। कुल योग प्रथम चरण पर द्वितीय और द्वितीय चरण सौ का होगा, उस पर जो है आपकी फाइनल मेरिट बनेगी, लेकिन सबसे पहले रिजल्ट जो है पैंसठ अंकों में से आएगा, ठीक है। कट कट ऑफ जो है पैंसठ अंकों का आपको निकालना जरूरी होगा। जैसे लास्ट टाइम जब वैकेंसी आई थी 2019-20 में, तो कट ऑफ एनालिसिस ये था पैंसठ अंकों में से, ठीक है। पैंसठ में से जनरल का बयालीस दशमलव दो तीन गया था, अदर बैकवर्ड क्लासेस का बयालीस दशमलव दो तीन गया था, शेड्यूल्ड कास्ट का चालीस दशमलव आठ दो गया था, शेड्यूल्ड ट्राइब्स का तैंतीस दशमलव छः एक, डिपेंडेंट ऑफ फ्रीडम फाइटर्स यानी कि स्वतंत्रता संग्राम आश्रितों का गया था चालीस दशमलव चार नौ और एक्स सर्विसमैन का इकतीस दशमलव एक नौ, पी डब्ल्यू डी का उनतालीस दशमलव चार जी शून्य और फीमेल का तैंतालीस दशमलव चार पाँच गया था। तो ये कट ऑफ जो है पैंसठ में से आएगा। बाद में आपके इंटरमीडिएट के अंक, ग्रेजुएशन के अंक और अगर आप खिलाड़ी हैं तो वह अंक जोड़ करके फाइनल मेरिट इसमें अनाउंस होती है। फिर आपको एक क्वालिफाइंग टाइपिंग टेस्ट यहाँ पे देना होगा, ठीक है। टाइपिंग टेस्ट वगैरह के बारे में बाद में इसमें बताया जाएगा। चूँकि इसमें syllabus और pattern पुराना ही रखा गया है तो एक बार हम टॉपिक वाइज एनालिसिस भी देख लेते हैं। 2019-20 की वैकेंसीज में जो दो शिफ्टों में पेपर हुए थे उसमें अगर हम ओवरऑल देखें तो यह है यहाँ पे बात रही थी, हिंदी के साठ प्रश्न थे जो कि इस वाले पेपर में भी होंगे, समान अध्ययन के चालीस, रीजनिंग के तीस, वाक्यांश के लिए एक शब्द से तीन प्रश्न थे, समानार्थी के दो प्रश्न थे, लिंग लिंग की अवधारणा से तीन प्रश्न थे, विशेषण विशेष से एक प्रश्न, वचन से तीन, अलंकार से दो प्रश्न, समास से तीन प्रश्न, संधि से आठ प्रश्न थे, वाक्य शुद्धि से सात प्रश्न थे, मुहावरा लोकोक्तियां से सात प्रश्न थे, विलोम से छह प्रश्न थे, पर्यायवाची से सात प्रश्न थे और तत्सम तद्भव से आठ प्रश्न थे, ठीक है। सामान्य अध्ययन में उत्तर प्रदेश स्पेशल से तेरह सवाल यहाँ पर आए थे। जनरली junior assistant में ज़्यादा आते हैं, लोअर पीसीएस junior assistant में यूपी जी के यूपी करंट का वेटेज काफ़ी बढ़ जाता है। करंट अफेयर के सात प्रश्न यहाँ पर लिखे हुए हैं और लेकिन उत्तर प्रदेश से उत्तर प्रदेश के करंट अफेयर से तीन सवाल और यहाँ पे आप जोड़ लीजिए। इतिहास के चार सवाल, भूगोल के सात सवाल, पॉलिटी के यानी राज्य व्यवस्था के छः सवाल, मिसलेनियस के तीन प्रश्न आए थे। और रीजनिंग में आपको बताया हमने कोडिंग डिकोडिंग के दस, सीरीज के पाँच, कथन निष्कर्ष के पाँच, विभिन्न बेमेल के पाँच और वेन डायग्राम के पाँच, ठीक है। syllabus पढ़ के उतना अंदाजा नहीं पड़ता है जितना कि प्रीवियस ईयर पेपर देख के आपको पड़ जाता है। ये junior assistant का पेपर है। junior assistant का ये पेपर 2019-20 की वैकेंसी में हुआ था। 2019 में नोटिफिकेशन आया था और 2020 में ये फेब में शायद ये आपका एग्जाम कंडक्ट हुआ था। रिजल्ट काफ़ी बाद में आया था। जैसे इसमें तत्सम तद्भव पूछा है कि कौन सा निम्नलिखित में से तत्सम नहीं है, तो पूरी लिस्ट आपको यहाँ पर कई बार पता होनी चाहिए, तत्सम तद्भव आपके पढ़े हुए होना चाहिए तभी आप इसमें कर पाएंगे। जैसे इसमें हमको क्लियरली पता होना चाहिए कि जो नरक है उसका तत्सम क्या होता है, नरक होता है, तो ये आपका तत्सम नहीं तद्भव है। और स्वर्ग सही है, खग भी सही है और पुहुमी भी सही है। पुहुमी का अर्थ क्या होता है, पृथ्वी होता है। सेकंड में भी इसे पूछा है कि कौन सा आपका तत्सम नहीं है, तो आपका इसमें पुहुप तद्भव होता है, तत्सम नहीं है, बाकी सारे तत्सम है। फिर आपसे तत्सम पूछा है कौन सा तद्भव नहीं है, इसमें फिर पूछा है। तो इस तरीके से काफ़ी सारे तत्सम तद्भव आपको याद होने चाहिए, यह उनको इंडिकेट करता है। जो मुश्किल से प्राप्त हो उसको क्या कहते हैं, उसको हम लोग कहते हैं दुर्लभ कहते हैं। ये वाक्यांश के लिए एक शब्द कई सारे आपको लर्न करने पड़ेंगे, ठीक है। इस तरीके से हमारे प्रश्न पूछे जाते हैं, आपको मैं दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। उच्च का समानार्थी कौन सा नहीं है, तो आप इसमें नोटिस कर रहे होंगे कि इसमें हिंदी का स्तर ऐसा नहीं है कि बस देखते ही लगा दिया, इसमें आपको कई सारी चीज़ें पता होनी चाहिए।
दसवां वाला इजी था कि कनक का समानार्थी कौन सा नहीं है, सोना धतूरा गेहूँ होता है, मक्का नहीं होता इसका समानार्थी। कई सारे इसमें आपके पोर्शन पूछे जाते हैं, थ्योरी पार्ट भी, जैसे क्रिया के अलावा संज्ञा के लिंग के अनुसार किन शब्दों के रूप में परिवर्तित होते हैं। उसको ऐसे समझने की कोशिश करते हैं, जैसे पूछ रहे हैं क्रिया के अलावा लिंग लिंग के अनुसार क्या बदलता है। जैसे इसमें हम देखेंगे राम अच्छा लड़का है, तो अच्छा यहाँ पर क्या है, एक विशेषण शब्द है, ठीक है, ये एक विशेषण है। अगर हम यहाँ पर लिख देते कुछ अलग वाक्य, लिंग बदल देते, तो हमको क्या लिखना पड़ता, राधा अच्छा लड़की है, क्या ये सही होता? हो जाता गलत, क्योंकि हमको विशेषण को बदलना पड़ेगा, विशेषण यहाँ पर हो जाएगा अच्छी, तब ये वाक्य हो जाएगा सही। तो मतलब लिंग के अनुसार हमारा विशेषण भी बदलता है, तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे सही हो गया। ऐसे कई सारे प्रश्नों की प्रैक्टिस हम क्विज में कराएंगे, तभी आपको ये सब चीज़ें क्लियर होंगी और आप इस तरीके के प्रश्न करने लायक हो जाएंगे, ठीक है। इसमें पूछा है कि कौवे के स्त्रीलिंग के निर्धारण के लिए क्या किया जाता है। सिंपल आपसे पूछ रहे हैं कि कौवा का आप स्त्रीलिंग कैसे बनाएंगे, तो कौवा का क्या बनाते हैं, मादा कौवा कह देते हैं, तो इस वजह से डी सही हो गया। तो इस तरीके से इसमें पूछे गए कई सारे प्रश्न। इसमें हम सारे ज़रूरी जो चैप्टर्स हैं वो हमने थ्योरी फॉर्म में भी दे दिए हैं, बहुत सारे हम यहाँ पर आपको कराएंगे एग्जाम्पल्स कैसे क्विज फॉर्म में, टेस्ट सीरीज़ के फॉर्म में अपनी। तो इस तरीके से आप मैक्सिमम ये वाले सवाल अटेम्प्ट करने लायक खुद को महसूस करेंगे, ठीक है। संधि के कई सारे प्रश्न आए थे इसमें, ठीक है, कई लगातार आप देख सकते हैं। हमने ये जो है आपको ग्रुप में भी शेयर कर दी गई गई होगी पीडीएफ, आप उसको जरूर देखिएगा। प्रीवियस ईयर पेपर देखना वहाँ पर बहुत ज़रूरी है, खासकर जब syllabus सेम हो। पिछले बार जब वैकेंसी आई उसके उसके अगर syllabus सेम है तो आपको देखना चाहिए प्रेजेंट एग्जाम की तैयारी के लिए, ठीक। अब यहाँ पर आप, आपको दिखा देते हैं, हम जीएस के प्रश्न दिखा देते हैं, क्योंकि जो ये सामान्य जानकारी आप देखेंगे, क्योंकि ये जो प्रश्न है रीजनिंग वाले इनको देखने से कोई ज़्यादा लाभ नहीं मिलेगा। ऐसा इसलिए क्योंकि ये सॉल्व करने से ही समझ में आएगा, प्रश्न रिपीट नहीं होते हैं रीजनिंग कभी भी, तो आपको यहाँ पर मिलते जुलते प्रश्न सॉल्व करने पड़ेंगे कई सारे। अब इसमें आप देखिए जनरल नॉलेज में चालीस सवाल पूछे गए हैं, इनका लेवल देखिए आप, लेवल जो है बहुत ईजी को नहीं कह सकते हैं, ठीक है, क्योंकि इसमें कई सारे फैक्चुअल सवाल पूछे गए हैं, इसमें वर्ष पूछे गए हैं कई सारी चीज़ों के। यहाँ पर जर्नलिज्म संबंधित ये मॉडर्न हिस्ट्री का सवाल है, गुरुमुखी न्यूज़पेपर स्वदेश सेवक किस नाम से प्रचलित था। थोड़ी सी टाइपिंग मिस्टेक भी होती है कई बार ऑफिशियल पेपर्स में भी, कागज़ लिखा है यहाँ पर, जबकि होना चाहिए न्यूज़पेपर अखबार या समाचार पत्र। सुभाष चंद्र बोस वर्ष डैश में कांग्रेस की पार्टी के अध्यक्ष बने थे और बैटल ऑफ स्वाली कब हुआ था ये पूछा है। फिर उत्तर प्रदेश से संबंधित बहुत सारे सवाल पूछे हैं, एसोचैम की स्थापना पूछा है, फिर जो है एक जिला एक उत्पाद उसका उद्देश्य पूछा है। यहाँ पर फिर कुछ यूपी करंट से संबंधित सवाल पूछे हैं, कितने विशेष आर्थिक क्षेत्र हैं ये पूछा है इसमें। विशेष आर्थिक क्षेत्र इसमें ये कुछ अलग उत्तर माना था, आरओ पेपर जब हुआ था 2016 री एग्जाम तो उसमें अलग माना था। ये सब चीज़ें देखनी पड़ती हैं आपको, इस वजह से क्विज कराई जाती है क्योंकि थ्योरी पार्ट में वो बहुत सारी बारीकियां नहीं आप क्लियर कर सकते हैं, पढ़ के अपने मन से बारीकियां नहीं क्लियर कर सकते हैं। अगर कोई टफ ट्रिकी सवाल आप देखें या खुद से सॉल्व करें उसमें, तब आपका दिमाग ज़्यादा खुलता है कि क्या परीक्षा के लिए हम सही उत्तर मानेंगे। शबरी संकल्प अभियान ये पूछा गया है।
ये सबरी संकल्प सेम जो सवाल है आरओ पेपर जो हुआ था दो हज़ार बीस इक्कीस वाला लास्ट ईयर, उसमें भी रिपीट हुआ था पाँच दिसंबर में। तो इस तरीके से उत्तर प्रदेश के कई सारे सवाल इसमें उत्तर प्रदेश के कल्चर संबंधित यहाँ पे पूछे गए थे। यूपी जी के हमने काफ़ी शॉर्ट करके आपको दे दी है, यूपी करंट भी आपको अपडेट करेंगे। करंट अफेयर के भी कई सारे प्रश्न आप पूछे गए थे नॉर्मल करंट अफेयर के, ठीक है, उस समय के। तो इस तरीके से हमारा करंट अफेयर, हमारा जी के पार्ट आपको काफ़ी रिलेवेंट लगेगा और उसमें जितना जिस तरीके से पूछा जाता है उतना ही आपको ज़रूरी हमने टाइप करके दिया है, ठीक है। कोई वीडियो देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, कोई फालतू लाइव क्लास आपको अटेंड करने की ज़रूरत नहीं है। अपना जी के पोर्शन तैयार करने के लिए हमारे नोट्स को आप रेगुलर बेसिस पर रिवीजन करेंगे तो आपका इतनी तैयारी हो जाएगी कि मैक्सिमम सवाल इसमें सही कर सकेंगे। यकीन मानिए जो चालीस सवाल आपके जीके के आएंगे, आप छत्तीस से अड़तीस सवाल करने लायक तक अपने आप को महसूस करेंगे, बशर्ते आपने नोट्स को अच्छे से रिवाइज़ किया हो, लगातार हमारी क्विजेस को अटेम्प्ट किया हो, ठीक है। तो ये आप देख लीजिए, कुछ सवाल आज भी रेलिवेंट है। इंडिया की फर्स्ट डिजिटलाइज्ड पंचायत कौन थी, ये सब सवाल रिपीट होते रहते हैं कई सारे, जैसे पश्चिमी घाट का सर्वोच्च शिखर कौन सा है, ये थोड़ा जियोलॉजी संबंधित सवाल पूछा था। ये सब हम कवर करेंगे, बेसिक पोर्शन भी, फैक्चुअल पोर्शन भी, सब यहाँ पे आपको कवर कराया जाएगा। इसमें ब्लैक सॉइल एरिया क्या कहलाता है, ये डक्कन ट्रैप कहलाता है, ऑप्शन नंबर बी। एक अन्य शिफ्ट का सवाल दे, आ, मतलब क्वेश्चन पेपर देख लेते हैं हम लोग। इसमें भी जैसे इसमें पूछा गया है, आ, हिंदी ये, ये प्रश्न पूछे गए हैं साठ, इसमें वाक्यांश के लिए एक शब्द है पहले, ठीक है। फिर यहाँ पर प्रश्न आए हैं समानार्थी के, मद का समानार्थी कौन सा नहीं है, तो मद का समानार्थी जो है गर्व या अहंकार होता है, मद्य या फिर जो है शराब ये होता है, ठीक है। और फिर आपका नशा भी होता है, मतिभ्रम भी होता है, लेकिन शिथिल नहीं होता है, ऑप्शन नंबर ए। भाववाचक संज्ञा जिनमें हट होता है उनका लिंग क्या होता है, जैसे इसमें पूछ रहे हैं संज्ञाओं के अंत में हट होता है उनका लिंग क्या होता है, तो कई सारी भाववाचक संज्ञाएं जिसके अंत में हट है मैंने लिख दिया है, ठीक है। तो ये सब क्या होती हैं, ये होती हैं स्त्रीलिंग में, ऑप्शन नंबर बी। इसमें आपको कई सारे क्विज करने पड़ेंगे तभी आप इस तरीके के सवाल सॉल्व कर पाएंगे, क्योंकि केवल थ्योरी पढ़ के इतनी समझ डेवलप कर पाना कई बार पॉसिबल नहीं होता है। तो वही मैं बार बार स्ट्रेस कर रहा हूँ कि हमारे नोट्स तो आपको पढ़ना ही, जो कि कंप्लीट कॉम्प्रिहेंसिव है अपने आप में, ठीक है, किसी भी बुक से अधिक, और आपको क्विज करनी है लगातार। तो इसमें जो है सौदा का बहुवचन रूप क्या होता है, मैं का बहुवचन क्या होता है, इसमें पूछा, सर्वनाम से पूछा है, कौन सा अशुद्ध है ये पूछा है, थ्योरी बेस्ड सवाल है ये। ये कुछ यहाँ पे अलंकार के भी प्रश्न आ जाते हैं, जो है समास से संबंधित प्रश्न आ जाते हैं, संधि विच्छेद संधि संबंधित सवाल है यहाँ पे। तो इस तरीके से नॉर्मल पेपर होता है, कुछ सवाल टफ ट्रिकी होते हैं कई बार, एक दो सवाल ऐसे ज़रूर होंगे junior assistant के पेपर में, चाहे आप junior assistant का पेपर ले लें, चाहे लोअर पीसीएस का या यूपी ट्रिपल एस सी कोई भी पेपर ले लें, चाहे पीटी भी, कुछ यहाँ पे डिस्प्यूटेड प्रश्न निकलते ही हैं किसी भी वस्तुनिष्ठ परीक्षा में, वो इसमें भी निकले थे, काफ़ी डिस्प्यूट भी हुआ था।
जैसे इस वाले प्रश्न में काफ़ी डिस्प्यूट हुआ था फाइनली आंसर की में भी, और कई सारे लोगों ने अपने रिप्रेजेंटेशन इसमें दिए थे, ठीक है। ऐसे प्रश्नों को छोड़कर मैक्सिमम क्वेश्चन आप करने लायक हो जाएंगे हमारी क्विज ग्रुप अटेम्प्ट करके और हमारी पीडीएफ से पढ़ाई करके, ठीक है। मुहावरे लोकोक्तियाँ इसमें पूछी गई थी सेकंड शिफ्ट में, विलोम शब्द कई सारे पूछे गए थे। इस तरीके से पेपर था और शिफ्ट वन शिफ्ट टू काफ़ी मिलते जुलते हैं, तो यहाँ पे बहुत खास बदलाव नहीं देखने को मिला था। इसमें भी आपको एक बार फिर से सामान्य जानकारी का पेपर दिखा देते हैं। इसमें भी यूपी जीके का बोलबाला था सेकंड शिफ्ट में भी, यूपी जीके से संबंधित, यूपी करंट अफेयर से संबंधित काफ़ी सारे प्रश्न यहाँ पे पूछे गए थे। यूपी से संबंधित बहुत सारे सवाल थे। फिर current affair, normal current affair भी थे और हिस्ट्री ज्योग्राफी सब सवाल यहाँ पे पूछे गए थे। ये वाणिज्य व्यापार वगैरह सब मिसलेनियस पोर्शन में हमने कवर करवा दिया है, ठीक है। मिसलेनियस की पीडीएफ आपको मिल गई होगी, वो आप देख लीजिएगा, ठीक है। तो इस तरीके से प्रश्न आपको तैयार करने हैं और लेवल भी लगभग ऐसा ही रह-, रहने की पूरी पूरी उम्मीद है, क्योंकि syllabus भी सेम, सेम टू सेम ऐसा आया है। तो इस लेवल की आपको तैयारी करने की ज़रूरत पड़ेगी और इस लेवल की तैयारी हम कराएंगे। अब पेपर चाहे इस लेवल का आ जाए या फिर इससे थोड़ा टफ भी आ जाए तो भी आप हमारे कंटेंट से कर सकेंगे। ये यहाँ पर आश्वस्त रहिए जिन लोगों ने पेड ग्रुप ज्वाइन किया है। कई सारे लोग यहाँ पर डेली स्टडी प्लान यहाँ पे पूछते हैं। डेली स्टडी प्लान जो है, आ, कई बार आप जो स्वयं बनाते हैं वही सबसे बेस्ट स्टडी प्लान होता है आपके लिए, मैं हमेशा कहता हूँ। लेकिन फिर भी यहाँ पर एक, आ, इस syllabus से ओरिएंटेड स्टडी प्लान कैसा होना चाहिए उसके बारे में यहाँ पर बात करेंगे हम लोग। और चूँकि अभी कोई exam date हमारे सामने नहीं है तो कितना आपको टारगेट करना चाहिए ग्रुप ज्वाइन करने के बाद उसके बारे में बता दे रहा हूँ। चार साढ़े चार घंटे यहाँ पर पर्याप्त होंगे। मैं तो कहता हूँ अगर आप अन्य किसी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो इस syllabus को आप चार घंटे जरूर दीजिए कम से कम। चार घंटे में आपको क्या करना चाहिए, सबसे बड़ा पोर्शन यहाँ पर हिंदी है तो एक घंटा आपको हिंदी की थ्योरी पढ़ने के लिए यहाँ पर रखना चाहिए, क्योंकि बहुत सारे फैक्चुअल प्रश्न यहाँ पर गिरेंगे आपको एग्जाम में, ठीक है। और उसकी तैयारी के लिए हिंदी पढ़ना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि कई बार थ्योरी बेस्ड सवाल आ जाते हैं। जैसे आपने देखा तत्सम तद्भव में बहुत सारे ट्रिकी सवाल पूछे, जब तक आपको कई सारे शब्दों के तत्सम और तद्भव याद ना हो, पर्यायवाची याद ना हो, समानार्थी शब्द आपको रटे ना हो, तब तक करना मुश्किल हो जाता है और स्कोर करना काफ़ी मुश्किल हो जाता है। तो हिंदी में आपको जो है कम से कम वन आवर देना पड़ेगा इसकी पढ़ाई के लिए, ठीक है। अब सामान्य जानकारी में आपको वन आवर देना चाहिए अभी के लिए फ़िलहाल, ठीक है। ठीक है, एक घंटे से लेकर एक घंटा तीस मिनट तक आप इसमें ले सकते हैं। अगर आपका, आपके विषय कमज़ोर हैं तो आप इसमें ज़्यादा टाइम ले सकते हैं। सामान्य बुद्धि परीक्षण के लिए एक घंटा यहाँ पर काफ़ी होगा अभी के लिए फ़िलहाल, ठीक है। और जो हमारी क्विज़ होती है सभी प्रकार की क्विज़ करने के लिए आपको थर्टी मिनट यहाँ पे काफ़ी होंगे। इतना टाइम अगर हमारे, आप हमारे स्टडी कंटेंट में दे देंगे, हमारी क्विज़ ग्रुप में दे देंगे, तो अभी के लिए इतना काफ़ी है। जैसे ही exam date एक्चुअल में अनाउंस होती है यूपी ट्रिपल एस सी के द्वारा, उसके हिसाब से फिर हम strategy चेंज करेंगे, अपने स्टडी आवर्स बढ़ाएंगे। जैसे ही exam date अनाउंस हो जाती है तो, तो हम जो है अपनी तरफ से क्विज़ ग्रुप में भी अपने प्रयास बढ़ा देंगे।
तो ये आप एक डेली स्टडी प्लान अभी बना सकते हैं चार से साढ़े चार घंटे का, फिर जब exam date आ जाएगी तो इसमें हम ज़रूरी परिवर्तन कर सकेंगे। ये आपका टोटल हिंदी का पाठ्यक्रम की पीडीएफ हमने दे दी है लिमिटेड नंबर ऑफ पेजेस में। शुरुआत में आपको यहाँ पर हमने पी वाई क्यू भी टाइप करके दे दिए हैं इसी पीडीएफ में, ठीक है, जिससे इस तरीके से आप इसमें देख सकें कि क्या क्या आता है इसमें। फिर आपको एक करंट अफेयर का हम सैंपल दिखा दे रहे हैं। करंट अफेयर मात्र जो है 25 से छब्बीस पेजेस में हमने कंपाइल करने का प्रयास किया है, पूरा एक मंथ का करंट अफेयर। आपको जनवरी से लेकर हमने अक्टूबर तक का अभी दे दिया है। जैसे exam date आती है तो हम आपको क्लियर कर देंगे कब से कब तक का पढ़ना है। अभी आप इससे पढ़ना शुरू रखिए बिल्कुल, ठीक है। ओवरऑल कहानी यही है फिलहाल के लिए। अदर कुछ अपडेट होगा कंटेंट में, कोई हमको रिलेवेंट चेंजेस करने होंगे तो हम वो अलग से पीडीएफ के माध्यम से आपको दे देंगे। कोई बहुत ज़रूरी पिक आ गई, कोई न्यूज़ आ गई तो उसकी पिक वगैरह या उससे संबंधित डिटेल हम आपको पेड ग्रुप में भेज देंगे। वैसे वो पीडीएफ में, करंट अफेयर में कहीं ना कहीं किसी PAID QUIZ के फॉर्म में हम उसको अपडेट को ज़रूर इंकलकेट कर देते हैं, ठीक है। अपडेट का आशय यह है कि मान लीजिए कि भारत का सबसे बड़ा तैरता हुआ सोलर पावर प्लांट जो है पहले कहाँ था, सिम्हाद्री में था, फिर जो है रामगुंडम में आया, फिर कहीं और आया। तो इस तरीके से जो चीज़ें अपडेट होती हैं वो हम क्विज ग्रुप में अपडेट करते रहते हैं। इतने सारे विषय हैं, इतनी सारी चीज़ें हैं, फैक्ट हैं, तो आपके कुछ डाउट भी हो सकते हैं। डाउट आपका हम पूछेंगे। डाउट अगर आपका syllabus से रिलेटेड, हमारे कंटेंट से एसोसिएटेड कोई आपका जेन्युइन डाउट है, आपका नहीं क्लियर हो रहा है डाउट, तो आप इस गिवन नंबर पर व्हाट्सएप मैसेज करके आप इसमें डाउट पूछ सकते हैं। इसको और भी लिख देते हैं हम लोग क्लियरली, 7838692618, ये Gyan sir का व्हाट्सएप नंबर है। इस पर आप ओनली टेक्स्ट मैसेज के माध्यम से जो है अपना डाउट क्लियर करा सकते हैं। इस पर कॉलिंग नहीं अलाउ है, इस पर जो है आप वॉइस मैसेज नहीं भेज सकते हैं। टेक्स्ट के माध्यम से आप यहाँ पर अपना डाउट पूछ सकते हैं अगर आपने junior assistant का हमारा ग्रुप ज्वाइन किया और अगर आपको कोई डाउट है तो, ठीक है। इन नंबर्स पर जो मार्केटिंग वाले नंबर हैं, इस पर आप अपने syllabus से एसोसिएटेड या फिर कंटेंट से एसोसिएटेड डाउट नहीं पूछिएगा, डाउट कंटेंट से एसोसिएटेड यहीं पर आप पूछेंगे, ठीक है। तीन चीज़ों की बड़ी ज़रूरत पड़ती है जब आप UPSSC के एग्जाम की तैयारी करते हैं। निरंतरता, परिश्रम तो है ही, और धैर्य की बड़ी ज़रूरत पड़ती है, क्योंकि कई बार एग्जाम लेट होते हैं, एग्जाम डेट्स पोस्टपोन होती हैं, कई बार बहुत फ्रस्ट्रेटिंग हो जाता है। लेकिन आपको कहीं ना कहीं अपनी पेस मेंटेन करके रखना होता है, क्योंकि जब एग्जाम जिस दिन होता है उस दिन आपको अपना बेस्ट देना है। उससे उस दिन कोई एक्सक्यूज़ नहीं, कोई भी मानता है कि आपका क्यों नहीं जो है कट ऑफ से ऊपर अंक आ पाए। आपने देखा दो हज़ार उन्नीस बीस की वैकेंसी में पैंसठ में से जो है आपके कभी कोई भी कट ऑफ जो है तैंतालीस चवालीस से कम नहीं गए थे, ठीक है। तो इस बार हमको टारगेट करना है कि पैंसठ में से जो है कम से कम 46 मार्क्स का आपको 47 मार्क्स का टारगेट रखना है, जिससे कि एक अचीवेबल लिमिट में मार्क्स अचीव की जा सके और आप फाइनल लिस्ट में भी अपना नाम देखें, ठीक है। हमारी टीम जो आपको सर्व करेगी इसमें जो क्विज कराएगी वो काफ़ी अपने आप में जो है एक्सपीरियंस्ड है। हमारे खुद के टीम मेंबर्स में से junior assistant कुछ लोग बने थे जो है इसमें आप अगर आप देखें दो हज़ार उन्नीस बीस वाली वैकेंसी में तो उनका काफ़ी एक्सपीरियंस है। वो अपने पेड PAID QUIZ जो आपकी होगी उसमें अपने एक्सपीरियंस को इनकलकेट करेंगे। आपको उसी तरीके के प्रश्न कराए जाएंगे प्रैक्टिस में, उसी प्रकार का कंटेंट दिया गया है, जिससे आपको इस एग्ज़ाम के लिखित परीक्षा में ज़्यादा से ज़्यादा मदद मिले और आप इस पैंसठ वाले अंक की लिखित परीक्षा में मैक्सिमम मार्क्स जो है अचीव करें, ठीक है। तो इसी के साथ मैं इस वीडियो को एंड कर देता हूँ। कोई डाउट है तो आप पूछ लीजिएगा इस व्हाट्सएप नंबर पर, ठीक है। और जितने भी लोग ग्रुप में ऐड होते जा रहे हैं वो सेकंड वीडियो जरूर देखिएगा। पेड ग्रुप में मटेरियल कैसे देखें उसका लिंक पेड ग्रुप में ही दिया जाएगा, ठीक है।